दोस्तों आप सभी का सबसे पहले बहुत बहुत थैंक यू क्यूंकि हमारे चैनल पर 5 मिलियन की फैमिली कम्प्लीट हो चुकी है तो इसी बात पर मैं अज बहुत ही यूनिक चीज अन्बॉक्स करने वाला हूँ इसको बोलते हैं रिमोट कंट्रूल से चलने वाला डाइनसौर यह डाइनसौर की सबसे खास चीज यह की पानी पे चल सकता है तो मैंने आज तक जितने भी डाइनसौर संबॉक्स किये थे वह सिर्फ जमीन पे चल सकते थे पर यह उन सबसे अलग है आज मैं इसकी फाइट करा हूँगा बहुत सारे फिशेस के साथ बहुत सारी शार्क्स के साथ यहां पे देख लो यह है एक स्नेक बॉट इसको बायानिक स्नेक भी बोल सेकते हैं यह क्यूट सी डॉल्फिन यह मेरे पास यह बहुत जादा पावरफुल और एक सबसे धमाके फिन इसके अंदर लगाए गया है सिमुलेशन मॉडल डिजाइन है पूरी तरीकी से हाई क्वालिटी मेटेरियल से इसको बनाया गया है यहां पर इसके और इसके बारे में यहां पर इन्फोमेशन देखने को मिल जाती है चलोग इस बिनावक देश्ट के फट्टा पट से यहां से मैं उपन करने मालो हो आपनें अभी तक इस वीडियो पर लाइक नहीं क्या तो लाइक करो चानल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को ज़रू से सब्सक्राइब करके बurmstell ज़रू से यहां पर इसकी इसकी बाटरीस है इसके साथ एक अच्छी बोड़ी यह चीज बहुत बहुत सारे पानीं में चलने वाले चोटी होती है दो दो पाटरिस के साथ मिलिया और ये काफी जादा छी अलजव दिअ सायागे है यहाँ पर है इसका रिमोट बुझाट के पारे क्लीका नकी tietर किस्व एक है में वन oh my god जैसे हम इसको पानी में रखेंगे तो इसके आइस के अंदर red color की LED आने लगीगी इस सारा का design देखने को मिलता है सबसे खतरनाक है इसके teeth हाई साब लग रहा है कि यहाँ पे कोई real teeth इन लोग ने लगा रहे हैं यहाँ पर इसकी पूँच काफी जादा flexible है यहाँ पर इसकी पूँच के पास इस तरह की ऐक पतवार दी गई है यहाँ पर सामने के fins है यहाँ पर पीछे के fins सामने की fins के अंदर यहाँ पर dual motor इसके अंदर attach किये गए और इसके propellers काफी जादा different मेरे को लग रहे हैं तो यह battery इसकी यहाँ पर इस तरह से लग जाएगी अब यह dinosaur crocodile का comparison में एक baby crocodile से करके बता देता हूँ मुझ के अंदर बहुत जादा teeth दिये गए इसके मुकाबले में बाकी दोनों की length उतनी है और दोनों का weight आपको में बता हूँ तो काई यह इससे काफी जादा भारी पर कम है क्यूंकि इसके अंदर काफी heavy बाटरी दी गई है बाकी यहाँ पर इसके अंदर fins देखने को मिल जाते हैं पीछे की तरफ भी fins दीए गया है इसके अंदर legs देखने को मिलते हैं इसके सामने के legs के अंदर ही यहाँ पर दो propellers दिये गए यहाँ पर एक छोटी सी battery हम लोगों डालनी पड़ती है वो battery भी rechargeable होती है और यह सबसे खतरनाक दिखाई देने वाली चीज़ bionic snake भी है मेरे पार और एक shark भी है lights दी गई है ताकि हम इसको night में भी चला सकें चलो भी इसको पानी में डालते हैं चला के देखते हैं यह कितनी बड़िया तरीके से चलती है इसके अंदर एक बड़िया चीज़ मेरे को लगी left trigger से ही यह control हो रही है और बिल्कुल straight में चल रही है बाकी मेरे पास जितनी भी fishes या फिर sharks है उनको दोनों triggers का इस्तेमाल करना पड़ता है चलानी के लिए पर इसके अंदर ये feature मेरे को बड़िया लगा देखो अब ये अपनी पूंच हिला के भी चल रही है या फिर मैं इसको single trigger से भी control कर पा रहा हूँ ये काफी ज्यादा मस चीज लगी गाइस मेरे को यहां पर एक और बटन है इसको मैंने जैसे ही प्रेस कर दिया है ये अपने आप ही चलने लगी है अब इसको मैं बिल्कुल भी control नहीं कर पा रहा हूँ ये इसका demo बटन है अपने आप ही करके बता दिये इसकी रेंच 50 से 60 मीटर दूर तक दी गई है यहां देख लो मैंने इसको कितनी दूर चला दिया है बाकी उपर की तरफ दो ट्रिगर्स है ये कुछ काम के मेरे को लग नहीं रहे इसका मतलब यही कि dummy ट्रिगर्स इन लोगों ने यहां पर दे रखे है बाकी ये turn वगरा बहुत flexible तरीके से ले लेती है इसको चलाने में भाई मेरे को तो मजा ही मजा आ गया अब ये bionic alien snake को test करके देखते हैं ये पानी के उपर ऐसे चलता है कि जैसे जमीन पे चल रहा है अब इसके साथ एक अलग तरीके की चीज करेंगे यहाँ पे एक डख का बच्चा है देखते हैं गाईस इसके पास तक लेके जाकर ये किस तरह से react करता है अभी तक तो ये बिल्कुल भी डरा नहीं है आप देखो ये यहाँ जो दुम दबा कर भागने लगा क्यूंकि गाईस ओवियसली इसको देखकर कोई भी डर जाएगा क्यूंकि ये दिखने में इतनी जादा डेंजरस चीज नजर आती है पानी के उपर मैं इसको बहुत दूर तक चला चुका हूँ तकरीबन सो मीटर दूर तक मैंने इसको चला दिया है अभी भी ये मेरे रिमोट से प्रॉपरली कनेक्टेड है अब ये डख यहाँ से निकल चुकी है वाद की हालत खराब होने लगी है एक काम करते है हमारे स्नेक को भी हम लोग इस तरफ लेके आते हैं डॉल्फिन अपने अभी पानी क्यूबर तैरते रहेगी अटोमेटिक तरीके से अब मैं इसको मैनवली भी चला के बता देता हूँ यहाँ पर इसके बटन से इसको लेफ राइट कंट्रोल करनी के लिए लेफ साइड में इसको सीध में चलानी के लिए एक और बटन दिया गया यह रिमोट खराब हो गया था है अब मैं अभी इसको प्रॉपर तरीके से रिपेर कर दिया अब मैं हेमरेंट शार को पानी क्यूबर चिला के बता देता हूँ पानी क्यूबर मैं इसको रख दिया इसकी सबसे खास चीज है इसकी पुँच यह अपनी पुँच को इतनी स्पीड से हिलाती है कि देखते ही देखते है भाई इधर से उधर तक पहुंच जाती है अभी का भी देखवार कितनी दूर तक यह जा चुकी है इसको मैं वापस भी लेके आता हूँ यहाँ भी एक कलर के होने लगते है इसका मतलब यह है कि अब अब आक्टिवेट हो चुकी है पानी के उपर चलानी के लिए यह अपनी पुच को भी बहुत स्पीड से हिला कर चल सकती है इस वजह से यह रियल क्रोकोडाइल जैसे ही दिखाई देती है और पानी के उपर चलते समय तो मेरे बटन दबाने पर यहां से है पानी भी फैंकने लगती है यह देखो इसका तरीका बहुत जादा अलग है चलाने का दोनों ट्रिगर्स को यूज करना पड़ता है चलानी के लिए यह अल्मोस्ट पानी के अंदर डूप के चलने लगती है ताकि पानी का रेजिस्टन्स इसक पर आपके bubbles निकलने लगते हैं इस वचे से इसकी स्पीड बहुत जादा कम हो जाती है चलोगा इस पहले इन दोनों के बीच पे कराते हैं रेस देखते हैं दोनों मेंसे कौन जिता है ओके चलो रेस अबी स्टार्ट हो चुकिया है औल्मोस्ट डाइनो क्रोड़ाइल बहु आपके यहां पर डाइनो क्रोकोड़ाईल करें दोनों के बीच में पर पानी की और को सकती है वह grilled लडाई होने लग रही थी क्यूंकि डाइनो क्रोकोटाइल इसको आगे जाने का बिल्कुल भी चांस नहीं दे रही थी है और यहाँ से आप दोनों को टर्न करा ले थे दोनों बिल्कुल साइड बाई साइड तैर रहे थे पर अब डाइनो क्रोकोटाइल ने अपनी स्पीड बढ़ाना चालू कर दिया वहीं दूसरी तरफ हामरेट शार को आपोसिट डारेक्शन में तैरने में थोड़ी सी दिक्कत होने लगी है डाइनो क्रोकोटाइल ने वापस से रेस जीत ली है अब होगी फाइनल रेस इन दोनों के बीच में देखें क्या ये क्रोकोटाइल ये डॉल्फिन को भी हरा पाती है ठीक है अब होगी इन दोनों के बीच में एकदम खतरनाक वाली रेस क्यूंकि दोनों ही पानी के उपर बहुत फास्ट स्विम कर सकते हैं यहाँ पे क्रोकडाइल पूरी कोशिश कर रही है डॉल्फिन को पानी के अंदर दुपोने के लिए पर डॉल्फिन देखा और इसके नीचे से निकल के भागने की पूरी कोशिश कर रही है ओ माई गोड यहाँ पे दोनों के बीच में एकदम खतरनाक सी लडाई होने लगी है डॉल्फिन ने शायद अभी क्रोकडाइल को पकड़ लिया है इसके फिन से और डॉल्फिन क्रोकडाइल को गोल गुमा कर कंफ्यूज कर चुगी अब क्रोकडाइल को समझ नहीं आ रहा है कि किस तरफ तहर ना इसी बात का फाइदा उटा कर डॉल्फिन बहुत साथ आगे निकल गई है इसके पीचे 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 क्रोकडाइल आ रही है बहुत फास्टली पर डॉल्फिन ने यहाँ पे जीत ली है अब इन दोनों के बीच में कराते हैं तोगोफ और देखते हैं क्या यह क्रोकडाइल अपनी हार का बदला ले पाती है यह डॉल्फिन से चलो गई स्टार्ट करते है गाइस देखो डॉल्फिन आराम से खैंच रही है क्रोकडाइल को इसके प्रोपिलर्स ने बहुत जारा यह देखो गाइस कितनी उपर तक यह फानी फैंक रही है यहां पर अब होगी फाइट वेल वर्सस डॉल्फिन की देखते हैं इन दोनों में से कौन जित यह लड़ाई वापस से स्टार्ट हो चुकी है चुटकी बजाते ही डॉल्फिन ने वेल को भी खैंचना चालू कर द डॉल्फिन इतनी जादा भारी वरकम टैंक को भी पानी के अंदर खैंच के लिए यहां पर टैंक पूरी कोशिश कर रही है इसको रोकने के लिए पर डॉल्फिन बहुत जादा पावरफुल निकली भाई सहाब यह डॉल्फिन के साथ मैंने बहुती जादा रहा था पर इसका एक प्रोपेलर प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा था आप सभी का दिल से थैंक्यू यार क्यूंकि आप लोगों ने 5 मिलियन तक मेरे को पहुंचा दिया है इसी तरह की और कमाल कमाल की वीडियो देखने के लिए चैलल को सब्सक्राइब करके बैल नाम है आयान, जीतू, महनास, प्यूश, अवनिश, अनिश, साजिद, अलियान, शुबध, अतुल, तैंक्यू दोस्तों इतने अचे कमेंट्स करने के लिए अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाओट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजे लाइक नीचे कर दीजे कमेंट बाइब दोस्तों